की एनाटॉमी और फिजियोलॉजी की बात करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि आप ये डायग्राम में देख पा रहे हैं और बहुत ही फेमस ग्लैंड है ये thyroid Gland, ठीक है। सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा मैं कि Thyroid Gland जो है it is butterfly shape, ये बटरफ्लाई शेप का होता है। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पर्पल कलर में इस डायग्राम में thyroid Gland शो हो रहा है। ये लोकेटेड होता है एट the location, इसका located at base of throat, दिख रहा है ना इस डायग्राम में कि ये थ्रोट के बेस पर लोकेटेड है, ठीक है। साथ में ये वॉइस बॉक्स के नीचे होता है। वॉइस बॉक्स के नीचे मतलब हम उसको कैसे बोल सकते हैं कि just inferior to the Adam's apple, है कि नहीं, just inferior to the Adam's apple, ठीक है ना। वॉइस बॉक्स जिसको बोलते हैं हम, ठीक है, लैरिंग्स, तो उसके जस्ट नीचे में बिलो इंफीरियर पार्ट में प्रेजेंट होता है and in front of wind pipe, in front of wind pipe, wind pipe के सामने में प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये इसका लोकेशन है। It having two lobes, ठीक है, इसमें राइट लोब होता है और लेफ्ट लोब होता है, दो लोब होते हैं इसमें। दोनों लोब जो है एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं via bridge called as isthmus. इस ब्रिज को हम क्या बोलते हैं, इस्थमस बोलते हैं। तो देखिए ये वाला राइट लोब हो गया, ये स्ट्रक्चर लेफ्ट लोब हो गया, और ये बीच में जो स्ट्रक्चर है it is the isthmus, ठीक है ना। तो जैसे हम अगर ऐसे ड्रॉ करना चाहे तो ये इस टाइप से बने, ये वाला पार्ट आपका हो गया राइट लोब, ये आपका लेफ्ट लोब, और ये बीच का जो स्ट्रक्चर है it is the, आप बोल सकते हो कि इस्थमस, ठीक है ना, इस टाइप से। अब ये जो है मेनली Thyroid Gland जो है ये दो हार्मोन बनाता है, थायराइड हार्मोन और कैल्सिटोनिन। ये दोनों Thyroid Gland की ही अलग अलग जगह पे बनता है, अलग अलग प्लेसेस पे बनता है, उसको अपन देखेंगे क्लियरली। इसमें से जो कैल्सिटोनिन है ये आपका पैराफॉलिकुलर सेल्स बनाती है। ये हम एक डायग्राम में ठीक से समझेंगे।
कि पैराफॉलिकुलर सेल्स कहाँ होती है और कैसी होती है, ठीक है, और थायराइड हार्मोन कैसे बनता है ये भी हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो कलर होता है thyroid gland का, जो कलर है वो आपको कलर मिलेगा ब्राउनिश रेड, ब्राउनिश रेड। और इसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स भी होती है, रिच इन ब्लड वेसल, और साथ में इसमें वॉइस या आप बोल सकते हो कि नर्व्स भी इसमें रहेगी, ठीक है। अब ये जो thyroid gland है ये एक्चुअली में आपका बना हुआ किससे है? अगर हम बोले कि ये फॉलिकुलर सेल से बना है, ठीक है, तो thyroid gland हम ये बोल सकते हैं, जैसे आपको मैं thyroid gland, ठीक है, कंपोज्ड ऑफ हॉलो स्ट्रक्चर, कुछ हॉलो स्ट्रक्चर से, कुछ खोखले स्ट्रक्चर से बना हुआ है ये, है ना, हॉलो स्ट्रक्चर्स, और उन हॉलो स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं फॉलिकल्स, ठीक है। और ये फॉलिकल्स जो है वो स्टोर करता है स्टिकी कोलॉइड्स को, स्टिकी कोलॉइड यहाँ पर स्टोर होता है, ठीक है। और ये जो स्टिकी कोलॉइड मटेरियल जो होता है ये आपका थायराइड हार्मोन डिराइव करता है। तो thyroid hormone derived from this colloid, ठीक है ना। तो थायराइड हार्मोन जो है इसी कोलॉइड से डिराइव्ड होता है, जो कहाँ होता है, फॉलिकल्स, और उन फॉलिकल्स को ही मिलाकर क्या बना है, thyroid gland बना है। अब जरा इस डायग्राम पे नजर डालते हैं। अगर ये जो पिक्चर है, अगर मैं बोलूँ कि आपको कि ट्रांसवर्स सेक्शन जो है वो कुछ इस टाइप का दिखता है कि ये जो इधर में सेल्स दिख रही है, ठीक है, ये बीच में जो हॉलो स्पेस है it is the follicle, इसके अंदर ये जो मटेरियल दिख रहा है it is the colloid, ठीक है ना। ये साइड में जो सेल्स है they are follicular cells, ठीक है ना। इसके बीच में यहाँ पर कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट रहती है। अगर इस टाइप से बताऊंगा तो मेरे ख्याल ज़्यादा समझ में नहीं आएगा। हम इसको परफेक्टली ड्रॉ करते हैं ताकि हमको प्रॉपरली ये अंडरस्टूड हो जाए, ठीक है। तो हम इसका अब जो है, जैसे मैंने बोला कि Thyroid Gland जो है हम उसका माइक्रोस्कोपी देखने जा रहे हैं, ठीक है ना। हम क्या बनाने जा रहे हैं, माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर, ठीक है। अब ये जो है आपका, मैंने बोला कि ये बना होता है फॉलिकल से। फॉलिकल मतलब होता है a small secretory cavity, cavity मतलब खाली जगह। तो आप इस तरीके से ये ऐसे बहुत सारे हॉलो स्पेसेस से मिलकर बना। ये क्या ड्रॉ कर रहे हैं हम लोग, फॉलिकल्स, मतलब कि स्मॉल सिक्रेटरी कैविटी, ओके, ये इस टाइप से। अब ये जो स्मॉल सिक्रेटरी कैविटी है इसी को हम बोल रहे हैं क्या, फॉलिकल्स, ठीक है। अब ये फॉलिकल्स जो है उसके आसपास में ये यहाँ पर जो है सेल की लेयर होती है। अब सेल की लेयर को हम क्या बोलते हैं, एपिथेलियम बोलते हैं, करेक्ट। तो ये इस टाइप से आपकी यहाँ पर सेल की लेयर है ये, ओके, ये सेल की लेयर, तो ये एपिथेलियम हो गई। अब यहाँ पे इन सेल का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है, वो होता है क्यूबॉइडल। कैसा होता है, क्यूबॉइडल। तो ये कौन सी एपिथेलियम हो गई, क्यूबॉइडल एपिथेलियम, ठीक है। अब इन्हीं सेल को हम बोलते हैं, ये जो सेल है इसी को हम बोलते हैं फॉलिकुलर सेल्स। कौन सी सेल बोलते हैं, फॉलिकुलर सेल्स, ठीक है ना। ये ऐसा इस भी फॉलिकल के आसपास में रहेगा, ये यहाँ पर, ठीक है ना, ये इस टाइप से ये, ओके। अब इसके बाद ये हो गए आपके, ये क्या है, ये है फॉलिकल, मतलब जो बीच की जगह खाली कैविटी, तो उसके आसपास में क्यूबाइडल एपिथेलियम जिसको हम बोलेंगे कि फॉलिकुलर सेल से बना हुआ है। अब इसके बीच में जो जगह देखेंगे आप यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर जो जगह है it is filled by a connective tissue. किससे भरी हुई होती है, कनेक्टिव टिश्यू से। The area between the follicle is filled by connective tissue. तो यहाँ पर प्रेजेंट है आपकी कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। अब ये जो फॉलिकल है, यहाँ पे हमने लिखे थे कि फॉलिकल में स्टिकी कोलॉइड होता है, तो ये फॉलिकल्स, ये जो फॉलिकल है it is filled with colloid, इसके अंदर में कोलॉइड होता है। ये कोलॉइड क्या होता है ये हम समझेंगे कि एक्चुअली में कोलॉइड किसको बोलते हैं। वो जब हम हार्मोन की सिंथेसिस देखेंगे, थायराइड हार्मोन की सिंथेसिस, तो उसमें हम देखेंगे। तो यहाँ पर बीच में आपको यहाँ पर कोलॉइड मिलेगा इस टाइप से, ठीक है। अब इसके आसपास में जो है आपको यहाँ पे जो कनेक्टिव टिश्यू एरिया है वहां पे आपको एक स्पेशल टाइप की सेल्स मिलेगी जिसका नाम है पैराफॉलिकुलर सेल्स। तो मैं इसको पर्पल कलर में ड्रॉ कर ले रहा हूँ ये इस टाइप से। यहाँ पर ऐसे रैंडमली जो है आपको पैराफॉलिकुलर सेल्स मिलेगी, ठीक है ना। ये क्या है, पैराफॉलिकुलर सेल्स। और यही पैराफॉलिकुलर सेल्स जो है, सॉरी पैराफॉलिकुलर सेल्स जो है कैल्सिटोनिन बनाएगी। और ये जो कोलॉइड है इसी में से बनते हैं थायराइड हार्मोन, ठीक है। ये हम थायराइड हार्मोन के सिंथेसिस में डिटेल में देखने वाले हैं, जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें। अब उसके बाद इसी ये जो एरिया है कनेक्टिव टिश्यू वाला एरिया, यहीं पे आपको ना इस टाइप से ब्लड वेसल भी मिल जाएगी, कैपिलरीज, क्योंकि ऑब्वियसली बात है एंडोक्राइन ग्लैंड है तो ये सिक्रीशन जो है अपना अपने सेल के आसपास ही करेगा और वहीं से डिफ्यूजन थ्रू जो है ये जो हार्मोन्स रहेंगे ये सिस्टमेटिक ब्लड सर्कुलेशन तक जाएंगे। ये हमने पहले भी समझ चुके हैं। तो ये आपका क्या है, blood vessels, red colour, blood vessels, ठीक है। और ये कनेक्टिव टिश्यू, इसको पूरा नाम अगर बोलना चाहे हम तो इसको पूरा बोलते हैं इंटरलोबुलर कनेक्टिव टिश्यू। तो ये है। और ये जो आपकी फॉलिकुलर सेल्स जो है, फॉलिकुलर सेल्स जो है it store thyroxine, store thyroxine, ठीक है। फॉलिकुलर सेल्स जो है स्टोर करती है थायरोक्सिन। तो ये आपका हो गया microscopic structure of thyroid gland, ठीक है। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे इसी एरिया में थायराइड हार्मोन बनता है, क्योंकि हमने बोला था कि फॉलिकल जो होते हैं उसमें जो कोलॉइड होता है वो थायराइड हार्मोन डिराइव करता है। तो ये कैसे बनता है, और फिर उसके बाद उसके नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे थायराइड हार्मोन और कैल्सीटोनिन के रोल के बारे में, ठीक है। Thank you.